नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे तीन विभिन्न भर्तियों की। एक तो है हाईकोर्ट की भर्ती जिसका विज्ञापन आज जारी हुआ है, दूसरी सूचना है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की और तीसरी चर्चा हम करेंगे TGT PGT 2023 बम्पर पदों पर भर्ती की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। इन भर्तियों की तो चर्चा हम लोग करेंगे ही, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और जबरदस्त प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दे दूं जहां पर सभी छात्रों को नौकरी मिल जाती है और ये जो प्लेटफॉर्म है वो है अनअकैडमी के रीलेवल। इसके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस पहले भी बनाए हैं और हो सकता है कि बहुत सारे छात्र नए जुड़े उस चैनल में तो वो भी इसे देख लें। यहाँ पर विद्यार्थी एक सिंपल सा फ्री टेस्ट दे करके मन चाही जॉब प्राप्त कर सकते। बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों में इन विद्यार्थियों की जॉब लगे। और रीलेवल कहता है कि यहाँ पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आप टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल हो या आपके पास बहुत लंबा चौड़ा एक्सपीरियंस। रीलेवल में विभिन्न तरीके के टेस्ट दिए हुए हैं, आप लोग टेस्ट की कैटेगरी चुन सकते हैं और टेस्ट में अगर आपको अच्छे नंबर प्राप्त करने हैं सिलेक्शन लेने के लिए तो यहाँ पर कुछ कोर्स भी उपलब्ध है, इन्हें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। रीलेवल गारंटी लेता है कि अगर आप टेस्ट में 50% से ज़्यादा नंबर आते हैं तो 15 दिन के अंदर आपकी जॉब प्रोवाइड करा दी जाएगी। वहीं पर ये कोर्स अगर आप ज्वाइन करते हैं टेस्ट में अधिक नंबर लाने के लिए तो इसमें अगर आपको मज़ा नहीं आता है तो 14 दिन के अंदर अंदर आपको पूरा पेमेंट भी वापस कर दिया जाता है। एक साल के अंदर 80 करोड़ से ज़्यादा की जॉब रीलेवल दे चुका है और यहाँ पर लगभग 1200 से ज़्यादा छात्र नौकरी पा चुके हैं। ये देखिए यहाँ पर लिखा है रीलेवल कोर्स 14 दिन के अंदर अगर आप सेटिस्फेक्शन आपको नहीं मिलता है तो आपको बिना कुछ कहे, बिना कोई क्वेश्चन पूछे आपका जो पैसा वो रिफंड कर दिया जाता है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पर टेस्ट में भी बहुत सारी कैटेगरीज हैं, आपको जो चीज़ आती है आप उस टेस्ट को यहाँ पर चुन सकते हैं। कोर्स में भी बहुत सारी कैटेगरीज हैं, टेक्निकल है, सेल्स है, एचआर है, उसे भी आप चुन सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहाँ पर जाकर के आप तुरंत अभी ट्राई कर सकते हैं। 800 से ज़्यादा कंपनियों के साथ में रीलेवल का टाई अप है, इन कंपनी के नाम भी आप देख सकते हैं। अच्छी खासी कंपनियों की यहाँ पर लिस्ट आपको देखने को मिल रही है। पिछले वीडियो में विद्यार्थी पूछ रहे थे कि क्या टेस्ट को एक ही बार दे सकते हैं, तो ऐसा नहीं है, आप लोग कई बार टेस्ट दे सकते हैं। और बहुत सारे छात्रों ने बिजनेस फ्रंटेड कोर्स के द्वारा यहाँ पर जॉब प्राप्त की है और मैंने बहुत सारे छात्रों के नाम भी आपको समय समय पर। तो रीलेवल का बेस्ट पार्ट है इसकी श्योरिटी और मैं कह सकता हूं कि your investment in your career is secure with Relevel. और अगर आप टेस्ट देने के लिए या जॉब के लिए इनका ये कोर्स ज्वाइन करते हैं और, और कोर्स कंप्लीट करते हैं तो रीलेवल गारंटी लेता है कि आपकी जॉब लगेगी और अगर किसी कारणवश आपकी जॉब नहीं लगी तो आपकी 50% की फीस, 50% इनकी जो कोर्स की फीस है वो आपको बिना कुछ कहे आपको वापस कर दी जाएगी। ये आजकल कोई दूसरा प्लेटफॉर्म देता ही नहीं है। Relevel clearly is the best platform for you to learn new skills and find the job that you deserve. समय समय पर बताएं। तो चलिए अब शुरू करते हैं, हम लोग बात करते हैं सबसे पहले हाई कोर्ट की भर्ती की, ग्रुप सी और ग्रुप डी की भर्ती की। मॉर्निंग वीडियो मैंने आप लोगों को इलाहाबाद हाई कोर्ट से जो भर्ती आई थी, अलग अलग आई थी, ग्रुप सी ग्रुप डी की और स्टेनो की, चपरासी की, तो इस भर्ती के बारे में मैंने जानकारी दी थी। उसके बाद बहुत सारे विद्यार्थियों को ये कहना था कि सर इस भर्ती के विज्ञापन वेबसाइट पर नहीं दिख रहा है। तो मैंने आप लोगों से बताया था कि 12 बजे के आसपास आपको वेबसाइट पर विज्ञापन देखने को मिल जाएगा और फाइनली विज्ञापन जारी कर दिया गया है। मैं दिखा देता हूँ मोटी मोटी बातें आपको कि क्या बदलाव हुआ है, क्या बदलाव नहीं हुआ। क्योंकि सुबह की वीडियो में विद्यार्थी बहुत सारे प्रश्न पूछे पूछ रहे थे और बहुत सारे विद्यार्थी लगातार फोन भी कर रहे हैं। तो लिंक एक्टिवेट हो गई है, इसके लिए आप लोग आज से ही आवेदन कर सकते हैं। ग्रुप सी की सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जूनियर असिस्टेंट जिसे कहते हैं। इसमें हाई कोर्ट की ये जितनी भी भर्तियां हो रही हैं, चाहे ग्रुप सी की हो, ग्रुप डी की हो, स्टेनो की हो, सब में दो चरण है, कम से कम दो चरण से कम किसी भी भर्ती में नहीं है। तो यहाँ पर जो ग्रुप सी की भर्ती है, जूनियर असिस्टेंट पैड अप्रेंटिस दो पद हैं, इसमें मुख्य रूप से ऑफलाइन ये परीक्षा होगी। इसके बारे में मैंने सुबह ही आपको जानकारी दी थी। इसके बारे में विद्यार्थियों ने जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा है वो टाइपिंग को लेकर के पूछा है। तो इस जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है इसमें तो बताया गया कि हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग पूछी जाएगी, लेकिन सबसे मेन मुद्दा था कि टाइपिंग में फॉन्ट कौन सा होगा। फॉन्ट के बारे में कई बार इसकी पहले नोटिफिकेशन जारी हुए, विवाद भी हुआ, विद्यार्थी कोर्ट भी गए थे और जानकारी नहीं दी गई थी कि किस फॉन्ट पे ये लोग टाइपिंग करवाएंगे। लेकिन इस बार जो नोटिफिकेशन जा, जारी हुआ है ताकि विवाद ना हो, इसलिए साफ साफ बता दिया गया है कि किस फॉन्ट पे टाइपिंग होगी। तो यहाँ पर ये जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस दो पद हैं और यहाँ पर मैं टाइपिंग फॉन्ट के बारे में जानकारी दूंगा, लेकिन एक बार पहले आप लोग सिलेबस देख लीजिए। यहाँ पर जो परीक्षा का प्रारूप है सेम वही है जो पिछली बार था, हिंदी, इंग्लिश और जीएस और मैथमेटिक्स। 100 नंबर का ये क्वेश्चन शॉर्ट पूछे जाएंगे, 25 मार्क्स 25 मार्क्स यहाँ पर लिखा है। ये टाइपिंग टेस्ट के बारे में है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर स्पष्ट कर दी गई है, ये एक बदलाव है। ये पिछली बार ऐसा बदलाव नहीं था कि मिनिमम आपको 10 नंबर लाने हैं, फिर जिस तरीके से आप टाइपिंग करेंगे उस तरीके से आपको नंबर मिलेंगे, अधिकतम 25। और अगर आपकी जो टाइपिंग है वो बहुत बेकार है तो यानी कि 10, यहाँ पर लिखा है कि 10 नंबर से कम विद्यार्थी नहीं लाएगा, तो इसलिए विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें। तो ये क्लेरिफिकेशन पिछली बार नहीं किया गया था। हाँ, एक चीज़ रहती है हाईकोर्ट की भर्ती में कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि 25 से कम की टाइपिंग है तो आपको फेल कर दिया जाएगा। याद रखिएगा, ये बहुत सारे विद्यार्थियों की बात नहीं पता है। हाईकोर्ट की आर ओ आर ओ की वैकेंसी में भी ऐसा होता है और ये हाईकोर्ट की ग्रुप सी और ग्रुप डी में भी होता है। ये क्वालिफाइंग नेचर का पेपर नहीं है, जिसमें क्वालिफाइंग जो नेचर का पेपर होता है उसमें ऐसा होता है कि आपकी 25 से कम की अगर हिंदी है और 30 से कम की अगर आपकी अंग्रेजी की टाइपिंग है तो आपको बाहर कर दिया जाता है। अगर यहाँ पर 24 हो गया और यहाँ पर 27 28 हो गया तो बाहर। हाई कोर्ट की भर्ती में आप बाहर नहीं होंगे। अगर आपने रिटर्न में अच्छा नंबर खींच लिया है, अच्छा मेरिट में आप आगे आ गए हैं और यहाँ पर अगर आपकी 20 और 20 20 दोनों में है या 18 20 दोनों में, तो आपका चयन कर लिया जाएगा। याद रखिएगा, ये एक अच्छी चीज़ है। और यहाँ पर फॉर्मेटिंग का भी ध्यान में रखना पड़ता है, बस इतनी से अंतर रहता है। फॉर्मेट एक निश्चित फॉर्मेट में टाइपिंग करनी होती है। तो यहाँ पर पच्चीस नंबर का है ये दोनों, और इसमें से लिखा कि दस नंबर आपको कम से कम लाने होंगे। तो दस के नंबर दस तो लाना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर आपके मेंस की भी जो कापी लिखित परीक्षा जो है वो नहीं होगी। हाँ, एक चीज़ और विद्यार्थी पूछ रहे थे सबसे ज़्यादा ग्रुप सी में कि ये क्या ये एक साथ होगी टाइपिंग और रिटर्न परीक्षा? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जो पहले रिजल्ट आएगा उसके बाद में फिर जो विद्यार्थी क्वालिफाई करेंगे उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा काफ़ी लंबे समय के बाद। तो जिस तरीके से आर ओ आर ओ होता है ना, उस तरीके से नहीं होगा। और यहाँ पर टाइपिंग के बारे में ये देखिए स्पष्ट कर दिया गया कि कम से कम आपको जो है दस नंबर लाने हैं और ग्यारह बारह भी लाएंगे तो आपको जोड़ करके रिटर्न से मेरिट निकाल दी जाएगी। और सिलेक्शन कमेटी यहाँ पर फिक्स भी कर सकती है कि कम से कम इतने नंबर लाने पड़ेंगे, चाहे सीट खाली रह जाए, क्योंकि पिछली बार बवाल हो गया था। कुछ ऐसे विद्यार्थी चयन चयनित कर लिए गए थे ग्रुप सी और ग्रुप डी। आप तो जानते हैं कि यहाँ पर क्या होता है, और साथ यही कारण था कि उनको ना टाइपिंग आ रही थी ना शॉर्ट हैंड आ रहा था, पास हो गए थे, इसके बारे में उनको निकाला गया निकाला गया है। पिछली बार की भर्ती में जो दो हज़ार अठारह में, में जो चयनित हुए थे तो उनको ना टाइपिंग आ रही थी, और वहाँ के जो जिला न्यायालय के जो जज थे उन्होंने लेटर लिखा था हाई कोर्ट को कि ये किस तरीके के लोग आ गए हैं यहाँ पर, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और जांच की जाए। और इसीलिए यहाँ पर लिख दिया गया selection committee has direction to fix minimum qualifying marks in first stage में भी। ऐसा नहीं है कि केवल सेकेंड स्टेज में, जैसे दस नंबर कहा गया है ना टाइपिंग के लिए, तो ऐसे ही यहाँ पर फर्स्ट स्टेज में भी निश्चित कर दिया गया। आप लोग वीडियो को पूरा देखें, लाइक भी कर दिया करें, और जिन छात्रों ने वीडियो को शेयर ना किया हो तो शेयर भी कर दें। तो यहाँ पर ये बताया गया कि टाइपिंग जो होगी उसमें कितने नंबर होगा, ये देखिए लिखा है ढाई सौ शब्द दिया जाएगा। ये देखिए पूरा दस मिनट का पेपर होगा आपका, कंप्यूटर में ही टाइपिंग होगी, टाइपराइटर में नहीं होगी। और जो विद्यार्थी स्टेज फर्स्ट में पास होंगे उनको एक पैसेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर और ये कह दिया गया कि जब ये रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा स्टेज फर्स्ट का, उसके बाद में कैंडिडेट से टाइपिंग करवाई जाएगी। तो ये तुरंत नहीं होनी है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपकी क्लियर हो गई कि तुरंत टाइपिंग नहीं होगी। और मिनिमम कट ऑफ के बारे में मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर टाइपिंग में दस नंबर आप लाएं कम से कम, ग्यारह बारह तेरह भी लाएंगे तो यहाँ पर फेल होने के चांसेस ज़्यादा नहीं रहते हैं। रिटर्न में नंबर खींचना होगा, कितना खींच लेंगे आप, इसमें तो हाईएस्ट कट ऑफ जाती है, धांधली होती है, इसकी चर्चा हम रोज़ करेंगे। और ग्रुप सी के बारे में यहाँ पर और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी गई हैं। लिखा कि स्टेज फर्स्ट में अगर आप विद्यार्थी जो मिनिमम कट ऑफ रखा जाएगा अगर नहीं लाएंगे तो सीट चाहे खाली रह जाए, हम चयनित नहीं करेंगे। नो निगेटिव मार्किंग, ये देखिए लिखा there is no negative marking for incorrect answer, ये अच्छी बात है। और each correct answer shall carried one, एक नंबर का एक क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन सौ नंबर के हैं। और आंसर की चैलेंज और भी बहुत सारी जानकारी यहाँ पर दी गई। हाँ, जो विद्यार्थी मंगल फंड के बारे में पूछ रहे थे, देखिए मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि मंगल फंड पे टाइपिंग होगी। ये देख लीजिए, ये लिखा मंगल फंड, मैंने यही जानकारी दी थी ना। और हाई कोर्ट की भर्ती में वैसे मंगल फंड होता ही है, बाकी सभी भर्तियों में कुर्ती दे होता है, चाहे वो लोक सेवा आयोग की आर ओ आर ओ हो।
चाहे वो जूनियर असिस्टेंट इत्यादि हो, वहाँ पर आप चुन सकते हैं, दोनों में कर सकते हैं। हाईकोर्ट में केवल और केवल मंगल फॉन्ट ही चलता है। यहाँ पर ये चीज़ें इस बार बहुत अच्छी तरीके से नोटिफिकेशन में हर चीज़ स्पष्ट कर दी गई है। वहीं पर ग्रुप डी का ये नोटिफिकेशन है। ग्रुप डी में भी ये कोई बदलाव नहीं है, जैसे पिछली बार ग्रुप डी होता था वही है। और इसमें दो पेपर होंगे, फर्स्ट स्टेज का ये है, सिलेबस भी जारी कर दिया गया है। जीएस, इंग्लिश, मैथमेटिक्स और हिंदी सेम होता है जैसे जूनियर असिस्टेंट का होता है वही ग्रुप डी का। इसका लेवल आसान होता है और उसका थोड़ा जूनियर असिस्टेंट का हल्का सा टफ होता है, आसान वो भी होता है। और स्टेज फर्स्ट और स्टेज सेकेंड यहाँ पर भी दो पेपर होंगे, उसमें टाइपिंग था या टाइपिंग की जगह एक ओ एम आर के एग्जाम हो गई। और इसकी एक खासियत ये है कि बाकी एग्जामों की तरह ऐसा नहीं होता कि ये जो विद्यार्थी इसको पास कर गए उसके बाद में इसको पास कर गए और इसी से मेरिट बनेगी। यहाँ पर दोनों को जोड़ दिया जाता है, इसके नंबर प्लस इसके नंबर, और टोटल नंबर से जिसके नंबर ज़्यादा होते हैं तो उसके उसको चयनित कर लिया जाता है। ये ग्रुप डी की वैकेंसी में लगभग पंचानवे के ऊपर कट ऑफ जाती है, याद रखिएगा। हाई कोर्ट में तिरानवे, पंचानवे, चौरानवे, क्योंकि धांधली होती है ना इसलिए। और तो ये चीज़ें यहाँ पर ग्रेड पे वगैरह हैं, पदों का नाम यहाँ पर लिखा है। और तो यहाँ पर ये देखिए, ये सब लिखा है पदों के बारे में, योग्यता के बारे में। यहाँ पर एक चीज़ याद, याद रखिएगा, जिस पद में कक्षा छः की डिग्री मांगी गई है वहाँ पर छः की ही लगाएं। हाई स्कूल के लगाएंगे तो आपका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, आपको बाहर कर दिया जाएगा। जहाँ पर कक्षा आठ मांगा तो वहाँ पर आठ की ही लगाइएगा, आठ की मार्कशीट होना मस्ट है। यहाँ पर होशियारी नहीं चलती है, कानून का पालन किया जाता है, जो चीज़ें हैं बिल्कुल सेम उसी तरीके से होनी चाहिए नोटिफिकेशन। ये सिलेबस दिया है दोनों फर्स्ट और सेकेंड पेपर का, नब्बे मिनट का समय, नब्बे मिनट का समय। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी लिखा है नो निगेटिव मार्किंग होगा या और सब बातें यहाँ पर लिखी हैं। और <clears throat> यहाँ पर भी मिनिमम कट ऑफ जो है वो लगाया जा सकता है। यहाँ पर भी देखिए लिखा है कि सिलेक्शन कमेटी यहाँ पर फिक्स कर सकती है, तो यहाँ पर भी मिनिमम कट ऑफ लगाया जा सकता है। <clears throat> चूँकि फिर से गधे गधे लोग ना आ जाएं, पैसे दे करके लोग आ जाते हैं और उनको टाइपिंग भी नहीं आती। पिछली बार बहुत ज़्यादा बवाल हुआ था, बहुत ज़्यादा पत्र वायरल हुए थे, मैंने बहुत सारे वीडियोस इस पर बनाए थे। ये स्टेनो का पेपर है, स्टेनो में भी एक ठो लिखित एग्जाम होगा, उसके बाद में शॉर्ट हैंड होगा और टाइप टेस्ट। चूँकि जहाँ पर भी स्टेनो होता है वहाँ पर टाइपिंग भी होती है, तो सेम प्रोसेस है और कोई इसमें नई बात नहीं है। योग्यता इसमें चूँकि अट्ठाईस सौ ग्रेड पे है, इसलिए यहाँ पर इसमें ग्रेजुएशन रख दिया गया है, याद रखिएगा। ये देखिए नीचे ग्रेजुएशन लिखा है, इंग्लिश स्टेनोग्राफर। हिंदी के लिए भी ग्रेजुएशन है, इसका ग्रेड पे भी अच्छा है, अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे है, बाकी में दो हज़ार जूनियर असिस्टेंट इत्यादि में, बाकी में अठारह सौ उन्नीस सौ है ग्रुप डी या इत्यादि में। तो ये पूरा का पूरा जो है विस्तृत नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और इसमें टाइपिंग इत्यादि के बारे में भी जानकारी दे दी गई है। आप लोग टाइपिंग यहाँ पर देख सकते हैं। अस्सी की स्पीड चाहिए स्टेनोग्राफी में, तीस वर्ड पर मिनट की चाहिए स्पीड टाइपिंग में। एज अठारह से चालीस इन सभी भर्ती में रखी गई। तो जल्दी से इसके लिए आवेदन कर दीजिए, तेरह नवंबर लास्ट डेट है। अब हम लोग बात करने वाले हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। कल पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए ट्विटर अभियान चलाया गया था और आज इस समय अभियान चल रहा है।
लेकिन जोश में थोड़ा सा कमी है, इसलिए आप लोग इसको और तेजी से बढ़ाएं। जिस तरीके से कल ट्विटर अभियान चला था पुलिस कांस्टेबल भर्ती को लेकर के, फिर पुलिस को जवाब देना पड़ा, सरकार को भी जवाब देना पड़ा, समाचार पत्र में भी जानकारी दी गई और इसी तरीके से आज भी होना चाहिए। अच्छी बात यह है, खुशखबरी ये है कि कम से कम ये ट्रेंड कर रहा है आज। और लास्ट में अंतिम सूचना ये है कि TGT PGT 2023 में बम्पर पदों पर भर्ती होगी। इसके बारे में तीन दिन पहले ही जब माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाब देवी से छात्रों की बात हुई थी तो उन्होंने कहा था, जब पद जोड़ने की बात आई थी तो उन्होंने कहा था पद तो हम नहीं जोड़ पाएंगे, ये जो भर्ती चल रही है इसमें मैं पद जोड़ेंगे नहीं, एक भी पद नहीं जोड़ेंगे, लेकिन जो भी रिक्त पद हैं उसके लिए हम बहुत जल्दी पोर्टल खोलेंगे और बम्पर भर्ती का जो विज्ञापन है वो आपको 2023 में देखने को मिलेगा। चूंकि आज ही के समाचार पत्र में ये जानकारी दी गई है कि 14 माह में इकहत्तर हजार भर्तियां दी जाएंगी सरकारी, वो भी उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। राज्य सरकार ने विभागों में नियुक्तियों का लक्ष्य तय कर लिया है कि किन किन विभागों में कौन कौन सी भर्तियां होंगी। प्रतियोगी छात्र मंडल की तरफ से प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की गई थी। जो विद्यार्थी गए थे शिक्षा मंत्री से मिलने, यहाँ पर देख सकते हैं प्रेस विज्ञप्ति है, ये लिखा हुआ TGT PGT सन 2022 के विज्ञापन में सीटों को बढ़ाने के संबंध में चर्चा परिचर्चा माननीय माध्यमिक शिक्षा मंत्री महोदया श्रीमती गुलाब देवी जी से हुई। तो उन्होंने कहा कि सन 2022 की विज्ञापन पूरा करने के बाद इसके बाद बड़ा विज्ञापन TGT PGT के आने की पूरी प्रबल संभावना है। यह बात माध्यमिक शिक्षा मंत्री महोदय द्वारा कही गई, शीतला प्रसाद ओझा। तो एक वैकेंसी तो आपकी लगी हुई है जिसकी परीक्षा होनी है अगले साल, और उसके बाद तुरंत आपको एक और भर्ती देखने को मिल सकती है। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।